Hello guys, welcome back to my YouTube channel E R dot Himanshu Saxena. तो गाइस आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, काफ़ी दिनों से मैं देख रहा था कि आप लोगों के पास जब से Android13 का अपडेट आया है, OnePlus 10, OnePlus 11, OnePlus 9, OnePlus 8, OnePlus की जितनी भी सीरीज़ हैं जिनके अंदर Android13 का अपडेट आया तो काफ़ी ज़्यादा यूज़र्स परेशान हैं हीटिंग का इशू लेकर, Battery Draining का इशू लेकर। तो मैंने सोचा क्यों ना एक वीडियो प्रॉपर बनाई जाए। और गाइज़ मैंने काफ़ी ज़्यादा रिक्वेस्ट किया OnePlus की डेवलपर टीम से, और ये मैं आपको बता दूं कि ये जो मैं आपको तरीके बताऊंगा, 7 से 8 या 9 तरीके जो मैं आपको पॉइंट बताऊंगा वो एक ऑफिशियल तरीके हैं और OnePlus की डेवलपर टीम के बंदे ने ही ये शेयर किए हैं और आप लोगों को काफ़ी जल्दी ये ऑफिशियल भी अनाउंस कर दिए जाएंगे। आ, 8 से 9 जो पॉइंट हैं वो आप लोगों को OnePlus की हर जगह देखने को मिल जाएंगे। तो गाइज़ ये जो वीडियो है काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। इसमें हम बारीकी से सारी चीज़ें समझने वाले हैं कि किन चीज़ों पर ध्यान रखना है, क्योंकि गाइज़ क्या होता है कि सॉफ्टवेयर अपडेट हमारे पास आया, सपोज़ देखिए मैं भी एक OnePlus user हूँ, आप लोग भी हैं। तो गाइज़ मेरे को Android13 के बाद जो प्रॉब्लम हो रही है वो मैं एक जेन्युइन तरीके से बताऊंगा। गाइज़ मेरे को सीरियसली बता रहा हूँ, Android13 के बाद मुझे ड्रेनिंग का इशू और Battery Draining से रिलेटेड इशू मेरे को देखने को नहीं मिला है, हीटिंग से रिलेटेड इशू मेरे को देखने को नहीं मिला है। गाइज़ मुझे Android12 में दिक्कत हो रही थी, वो मैंने आपके सामने रखा। मुझे Android13 में जो दिक्कत आ रही है वो मैंने कल की वीडियोज़ में आपको बताया कि भाई कैमरे को लेकर अभी कोई भी इंप्रूवमेंट देखने को नहीं मिला है। तो मेरा जो ओपिनियन, मेरा जो यहाँ पर आपको लोगों को सजेशन बोल लीजिए या फिर मेरा जो फीडबैक आप लोग समझ रहे हैं, तो गाइज़ वो एक जेन्युइन है। मैं आप लोगों को फेक जो सजेशन है या फीडबैक है वो प्रोवाइड नहीं करता हूँ। तो गाइज़ मैं अभी तक Android13 को यूज़ करते करते करीबन दूसरा हफ्ता जा रहा है, मुझे ऐसा कोई भी दिक्कत अभी तक देखने को नहीं मिली है। तो गाइज़ अभी हम फ़िलहाल वो पॉइंट पे डिस्कस कर लेते हैं। जिन लोगों को प्रॉब्लम आ रही है उन लोगों को ये पॉइंट बहुत बारीकी से समझना है। फटाफट से मैं सारे पॉइंट आपके सामने रखूँगा, आप लोगों को अपने अंदर वो पॉइंट को उतारना है और हमें देखना है कि हमारे साथ क्या गलती हो रही है। तो गाइज़ ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए, चैनल पर न्यू चैनल को SUBSCRIBE करिए, साथ में BELL ICON को प्रेस करके रखिए, क्योंकि दोस्तों हमारे चैनल पर ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोज़ मैं आपके लिए लाता रहता हूँ। तो गाइज़ अभी आपको वो पॉइंट्स मैं दिखा रहा हूँ, 9 tips you should know about phone over heating before summer. ठीक है, अब ये समर की बात कर रहे हैं या फिर विंटर को लेकर आप बात कर लीजिए, ओवरऑल मैं इन सब चीज़ों पर बात नहीं करूँगा कि भाई समर का और विंटर, ये पॉइंट आप यहाँ से लाइन हटा दीजिए। समर और विंटर आपको साइड रखना है, क्योंकि ये पॉइंट जो उन्होंने लिखे हैं वो पॉइंट थोड़े इंटरेस्टिंग है और हमारे को वो समझना चाहिए। तो इसलिए मैं ये सब चीज़ें नहीं लूँगा कि भाई समर और विंटर, राइट। तो पहले पॉइंट पे हम पढ़ते हैं using the phone while charging. आप जब मोबाइल को चार्ज कर रहे हैं तो उसको मोबाइल को चार्ज के टाइम पर यूज़ नहीं करना है, ये आपको पता होना चाहिए। ठीक है, अगर आप ऐसा कर रहे हैं तो आपके मोबाइल की जो बैटरी है वो प्रॉपरली फुली चार्ज नहीं होगी, आपको 100% दिखा देगी, लेकिन जो उसमें चार्जिंग कैपेसिटी आप लोगों ने प्रोवाइड की है वो ऐसी नहीं है जो एक नॉर्मल चार्जिंग की तरह होना चाहिए विदाउट यूजिंग। तो ये चीज़ें आपको ध्यान रखना है। तो आपको ट्राई करना है, अवॉइड करना है using phone while it's charging, right. तो यहाँ पर क्या होगा कि आपका जो बैटरी है वो जल्दी भी चार्ज होगी और एक प्रॉपर तरीके से चार्ज होगी, जिससे आपको आउटपुट जो है ना बहुत अमेजिंग देखने को मिलेगा अगर आप यूज़ करते में चार्ज नहीं करते हैं तो। और साथ में आपको हीटिंग इशू भी देखने को नहीं मिलेगा। वहीं आप बात करें prolonged use of the phone under high brightness level, तो गाइज़ यहाँ पर आपको ऑटो ब्राइटनेस रखना चाहिए। और मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर अगर आप ऑटो, इन्होंने सॉल्यूशन में भी लिखा है, आप लोग देख पाएँ तो सॉल्यूशन में लिखा है यूज़ ऑटो ब्राइटनेस और सेटिंग्स करने के लिए बताया है try avoid using the phone under the sun for too long. तो गाइज़ आपको क्या करना है कि आपको ऑटो ब्राइटनेस रखना है। जब आप सन के टाइम पे जाएंगे तो वो ऑटोमेटिकली एडजस्ट कर लेती है ऑटो ब्राइटनेस। आप अगर अंधेरे वाली जगह में जाएंगे तो आपको ऑटोमेटिकली वो ब्राइटनेस देखने को मिल जाएगी प्रॉपरली। तो ये चीज़ों का ध्यान रखना है सेकंड वाला, ठीक है। इसको लेकर सीरियसली ये आपको थोड़ा सा पॉइंट जो है ना सीरियसली समझने होंगे। ये ऐसा होता है अगर आप हाई ब्राइटनेस पर रख लेंगे मोबाइल तो आपको, आपको हीट ज़्यादा देखने को मिलेगी। वहीं हम बात करें too many apps running in the background, तो गाइज़ ये करेक्ट है, क्योंकि गाइज़ यहाँ पर एक जो फीचर देखने को मिल जाता है एडिशनल फीचर जिसको हम बोलते हैं लॉक वाला, उस कंडीशन में क्या होता है कि आप लोग क्या करते हैं अपने जितने भी बैकग्राउंड में रनिंग ऐप है उसको आप क्लियर कर देते हैं, लेकिन गाइज़ उसमें से कुछ एप्लीकेशन छूट जाते हैं और जो एप्लीकेशन लॉक होते हैं वो वहाँ पर बैकग्राउंड से क्लियर नहीं होते हैं, तो ऐसे में कई सारे इश्यूज़ देखने को मिलते हैं। तो यहाँ पर सॉल्यूशन भी उन्होंने प्रोवाइड किया है कि आप ब्लूटूथ को ऑफ़ कर रखें, लोकेशन को ऑफ़ रखें, वायर, वायरलेस लैन को ऑफ रखें, क्लियर बैकग्राउंड ऐप्स ये करके रख सकते हैं। तो इन सब चीज़ों का आपको ध्यान रखना है। आगे बढ़ते हैं, phone cases with poor heat, मतलब जो भी जितने भी कवर्स या फिर आप लोग ग्लासेस वगैरह यूज़ कर रहे हैं, टेम्पर्ड वगैरह, या फिर आप हैमर की बात करें, आपका आजकल क्या हो रहा है कि पीछे बैक साइड में भी आप लोग हैमर वगैरह यूज़ कर रहे हैं, तो उस कंडीशन में भी यहाँ पर प्रॉब्लम क्रिएट हो सकता है हीटिंग को लेकर। क्योंकि मटेरियल्स एंड यूज़ ब्रीथ लेना, मतलब आप सपोज़ आप लोग ना, नाक से मुंह से आप क्या ले रहे हैं, सांस ले रहे हैं, तो अगर सपोज़ उन कंडीशंस में आपको नाक आपकी बंद कर दी जाए, गले पे, मुंह पे आपके कुछ रख दिया जाए, तो ऐसे कंडीशन में आप लोग सांस लेने में थोड़ा प्रॉब्लम होगी। उसी तरह यहाँ पर मोबाइल को भी देखा जाता है, तो वही उन्होंने लिखा है good heat dissipation phone case और just remove the phone case all together, right. Running high power consuming apps for long time, ठीक है। ऐसे uh, मतलब हाई पावर कंज्यूमिंग की जो एप्लीकेशन है उनको लॉन्ग टाइम अगर आप यूज़ कर रहे हैं, जैसे कि suppose phone calls, video calls, playing large mobile games, recording videos, playing videos can use. तो गाइज ऐसा होता है, जैसे सपोज़ मैं एक आ, मतलब अगर फ्रंट वीडियो क्रिएट कर रहा हूँ आप लोगों के लिए, ठीक है, फेस वाली वीडियो, और ऐसे में अगर मैं कंटिन्यू 10-15 मिनट की वीडियो बना लेता हूँ ना, तो गाइज़ मेरा मोबाइल जो है ना हीट करता है, तो that is normal, ठीक है। इसको आपको लोड नहीं लेना है, तो अगर आप ऐसा नहीं करेंगे तो आपका काम प्रॉपर चलेगा। लेकिन आपको उसको सॉल्यूशन मिलता है कि वहाँ पर अगर आप डार्क मोड में रखते हैं ना अपने मोबाइल को, तो काफ़ी ज़्यादा हद तक आपको यहाँ पर हीटिंग इशू देखने को नहीं मिलता है। तो मैक्सिमम कोशिश कीजिए कि आप अपने मोबाइल को डार्क मोड में यूज़ करें, ठीक है। उसके बाद बात करते हैं over heat after updating the software.
After software system upgrade a series of addition, अगर आपको ओवर हीट देखने को मिल रही है अपडेटिंग द सॉफ्टवेयर, तो इसका सॉल्यूशन यहाँ पर प्रोवाइड किया है। After updating the system if the phone is hot temporary do not play games and watch videos. आपको कोई भी गेम प्ले नहीं करना है, वॉच वीडियोज़ नहीं, वॉच कोई भी वीडियोज़ नहीं देखनी है, ठीक है। वेट करना है टेम्परेचर थोड़ा सा डाउन होने का, दैट दैट इज़ उसके बाद आपका जो प्रॉब्लम है हीटिंग का वो नॉर्मल हो जाएगा, ठीक है। कई बार क्या होता है कि प्रोसेसर कई बार बहुत लंबी प्रोसेस करता है, देन तब जाकर उसका सिस्टम टोटली अपडेट हो पाता है, तो इसलिए थोड़ा सा टाइम लग जाता है। तो आपको इन चीज़ों का ध्यान रखना है। सिक्स पॉइंट यहाँ पर क्लियर हो जाता है। देन उसके बाद हम बढ़ते हैं आगे, continuous use of navigation apps, ठीक है, जीपीएस डाउनलोडिंग और भी स्पीकर्स वगैरह, अगर आप सॉन्ग्स वगैरह सुन रहे हैं तो उस कंडीशन में भी हमें थोड़ा सा हीटिंग इशू देखने को मिल जाता है। कंटिन्यूस यूज़ ऑफ हॉटस्पॉट, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आप हॉटस्पॉट किसी मोबाइल को आपने दे रखा है तो उस कंडीशन में क्या होता है, सिग्नल ट्रांस ट्रांसफ़र होते हैं। मतलब अगर आपने हॉटस्पॉट ऑन कर रखा है तो उस कंडीशन में आपका जो मोबाइल है काफ़ी हीट देखने को मिलेगा। तो वहाँ पर क्या होता है, जो सिग्नल्स हैं वो ट्रांसमिट होते हैं and same time of undertake the work of receiving and forwarding data which resulting in heat, ठीक है। तो ये आपको हीट पैदा करेगा ही, तो इस कंडीशन से आपको बचना है। अगर आप ऐसा कर रहे हैं तो आपको पता होना चाहिए कि हाँ ये हॉटस्पॉट की वजह से हीट कर रहा है, ठीक है। आपको घबराना नहीं है उन चीज़ों से लेकर। उसके बाद using phone in areas for poor signal. आप सपोज अभी फाइव जी का ज़माना आ चुका है, लेकिन फाइव जी अभी क्या है, स्टेबल नहीं है। अब आपने अपने मोबाइल के अंदर फाइव जी को इनेबल कर रखा है, तो उस कंडीशन में क्या होगा, कभी फोर जी कभी फाइव जी, कभी फोर जी कभी फाइव जी, इस तरह से क्या होता है, जब तक नेटवर्क स्टेबल नहीं है तब तक आपको मैंने पहले भी बताया है और अभी भी बता रहा हूँ कि सेटिंग्स के अंदर जाने के बाद आपको यहाँ पर फाइव जी अगर आपके एरिया में नहीं है प्रॉपर, आपके मोबाइल के नेटवर्क्स में बार बार अप डाउन अप डाउन हो रहा है, तो गाइज़ आपको क्या कर लेना है, जैसे मैंने कर रखा है वैसे आपको कर लेना है four G three G two G auto का यहाँ पर सिलेक्शन कर लेना है, जिससे आपका जो नेटवर्क है बार बार ऑटो अपग्रेड नहीं होगा, कभी फाइव जी कभी फोर जी। ऐसे में क्या होता है कि आपके मोबाइल को हीटिंग प्रॉब्लम, batterydraining का इशू, ये सब देखने को मिलता है। तो गाइज़ ओवरऑल वीडियो का मतलब आज जो था मेरा अवेयर कराना था कि भाई इन पॉइंटों को आपको बच के चलना है, इन पॉइंटों पे आपको बहुत बारीकी से ध्यान देना है कि आप क्या गलती कर रहे हैं। आप इन्हीं में से कुछ पॉइंटों की गलती कर रहे हैं और आप लोग वो यूज़ कर रहे हैं अपने मोबाइल को, लेकिन आप लोग घबरा रहे हैं कि भाई ये मेरे मोबाइल में कुछ दिक्कत है। ये दिक्कत नहीं है, अगर आप हॉट हॉटस्पॉट प्रोवाइड कर रहे हैं तो दैट इज़ नॉर्मल. अगर आपका मोबाइल हीट हो रहा है उस कंडीशन पे वो नॉर्मल है। अगर आपका ये नेटवर्क का मैंने बताया आपको कि अगर फोर जी फाइव जी हो रहा है तो उस कंडीशन में हीट हो रहा है तो दैट इज़ नॉर्मल. तो इस तरह से आपको घबराना नहीं है, ये सब चीज़ें नॉर्मल है। ये जो मैंने नौ नाइन पॉइंट आपको बताए हैं उस पर आपको थोड़ा सा बारीकी से ध्यान देना है। जिन लोगों ने स्किप कर लिए वापस से वीडियो देखिए, वापस से समझिए, सब चीज़ें समझ में आएंगी। नहीं आता है तो एक बार कमेंट कीजिए मुझे, या फिर आप मुझे इंस्टाग्राम में डीएम कर सकते हैं, या फिर टेलीग्राम पर मुझे जुड़ सकते हैं, वहाँ पर भी मैं मोस्टली यूजर्स की डीएम्स लेता रहता हूँ। तो गाइस आज की इस वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल भी चैनल को SUBSCRIBE करिए, साथ में बेल आइकन को प्रेस करके रखिए, क्योंकि दोस्तों हमारे चैनल पर ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोज़ मैं आपके लिए लाता रहता हूँ। तो गाइस मिलता हूँ बहुत जल्द ऐसी किसी नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियोज़ के साथ, तब तक के लिए दोस्तों गुड बाय।